नमस्कार, गुड इवनिंग एंड आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस सेशन में बात करेंगे कि आपको एम एस डब्ल्यू में एडमिशन कैसे मिल सकता है, वो भी डायरेक्ट एडमिशन आप ले सकते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी में। देखिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी जितने भी इंडिया में यूनिवर्सिटीज़ है सेंट्रल यूनिवर्सिटी, उस सब में एडमिशन लेने के लिए एक कॉमन एंट्रेंस टेस्ट होता है जिसको C U CET U G and P G के नाम से जानते हैं। सी you set you जी होता है आपको दो आपको अंडर ग्रेजुएट में एडमिशन के लिए, और C U set P G होता है आपको पोस्ट ग्रेजुएशन में एडमिशन लेने के लिए। लेकिन कभी कभी सेशन जो होता है, एडमिशन का जो सेशन होता है वो ख़त्म हो जाता है और सीट फिर भी वैकेंट रह जाती है। ऐसे सीट के लिए आज ये बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी निकली है कि आप एम एस डब्ल्यू में एडमिशन ले सकते हैं बिना किसी सी you set P G के एंट्रेंस के दिए बगैर भी। डायरेक्ट आपको वेबसाइट पे जाना है, रजिस्ट्रेशन करना है, then आपका जो वैकेंट सीट है उसके लिए आप इसके लिए दावेदारी कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं सोशल वर्क गाइड, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस चैनल पे। हम बात करते हैं सोशल वर्क से जुड़े हुए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे। तो चलिए बिना किसी देर के हम देखते हैं कि कौन सी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है जहां पे आप एम एस डब्ल्यू में एडमिशन ले सकते हैं, वो भी बिना सी you set P G के। तो हम आ गए हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहां पे आप देख सकते हैं कई सारे अलग अलग डिपार्टमेंट पे यहाँ पर academic session two thousand two twenty twenty two three और ट्वेंटी ट्वेंटी फोर के लिए यहाँ पे सीट ओपन है। जैसे कि आप देख सकते हैं, हम इसको थोड़ा और आपको डिटेल में दिखा देते हैं। जैसे कि notice regarding the open open counselling cum admission in M S C physics, और यहाँ पे एम ए संस्कृत, यहाँ पे एम ए एजुकेशन और Gandhian and peace study and साथ में सोशल वर्क, और यहाँ पे कई सारे जो बैचलर डिग्री इन जो लाइब्रेरी साइंस है उसमें भी यहाँ पे सीट वैकेंट है। इस तरह से कई सारे सब्जेक्ट है जहाँ पे यहाँ पे एडमिशन होने के बाद सेशन में कुछ सब्जेक्ट के लिए सीट, कुछ सीट के लिए यहाँ पे वैकेंट है यहाँ पे पोजीशन, जैसे मास कम्युनिकेशन हो गया। इस तरह से बी बी कॉम डिग्री में भी यहाँ पे यहाँ पे भी सीट खाली है, और साथ में M A in public administration इसमें भी यहाँ पे सीट खाली है। तो इस तरह से यहाँ पे देख सकते हैं पॉलिटिकल साइंस, हिंदी, और आपको यहाँ पे देख ले M com, M B A और एम टेक, और साथ में एम ए इन मैथमेटिक्स, और साथ में लाइब्रेरी साइंस, इस तरह के संस्कृत डिपार्टमेंट में, साथ में आपको मास एंड जर्नलिज्म में, और इस तरह से काउंसलिंग का जो यहाँ पे है वो डेट ओपन है फॉर the second counselling के रूप में यहाँ पे डायरेक्ट एडमिशन किया जा रहा है फॉर the vacant seat. हम बात करते हैं सोशल वर्क की, तो बिना किसी देर के हम सोशल वर्क का जो इसका नोटिफिकेशन है उसको चलते हैं और देखते हैं डिटेल में और जानते हैं डिटेल में कि यहाँ पे कौन सी यूनिवर्सिटी है जहाँ पे एम एस डब्ल्यू के लिए डायरेक्ट एडमिशन के लिए ओपन हुआ है। अभी notice for open counselling cum admission यहाँ पे आप देख सकते हैं, master of social work M S W program for the academic session to twenty twenty three and twenty twenty four and this notification release on the date of twenty fifth of August twenty twenty three, यानी कि ये कल ही रिलीज हुई है।
Notice for the open counseling cum admission in Master in Social Work program against the vacant seat for the C U SET scorecard holders with and without C U SET scorecard holders। यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ये जो विदाउट वर्ड लिखा गया है ना, ये आपको इस नोटिफिकेशन को बहुत ही इंपॉर्टेंट बना जाता है। जैसे कि आपको क्या होता है, जितनी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटी है वहाँ में एडमिशन लेने के आपको सी you set करके एक एग्जामिनेशन होता है, उसके थ्रू ही आप सी you set P G है जिसके थ्रू आप किसी भी मास्टर डिग्री में एडमिशन के लिए उसका स्कोर कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है और ये एग्ज़ाम करवाती है एन टी ए। चूँकि यहाँ पे सीट वैकेंट है, इस वजह से यहाँ पे जितने भी सी you set जिन्होंने दिया है, जिनके पास इसका स्कोर कार्ड है, और those who have not score card of C U SET examination, they can also apply for the same position for the admission in the M S W program. Total जो नंबर ऑफ सीट की बात करें तो यहाँ पे जो वैकेंट सीट है वो अट्ठाईस सीट है, जिसमें से आपको यहाँ पे ओ बी सी के लिए आठ, एस सी के लिए चार, एस टी के लिए दो, ई डब्ल्यू एस के लिए तीन और टोटल अट्ठाईस सीट है यहाँ पे वैकेंट। सो आपको अप्लाई कैसे करना है? All the eligible candidate having the eligibility criteria for their admission must fill online application by the clicking the link given below. आपको दिए गए जो लिंक दिया गया है नीचे, उस पर आपको क्लिक करना है और आप इस तरह से एडमिशन ले सकते हैं। हाँ, आपको डेट जरूर याद रखना है। डेट क्या है? वन सितंबर ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री, यानी कि एक सितंबर दो हज़ार तेईस से पहले आपको जो ये गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है इस पर जाना है और आपको उसको फिलअप करना है अच्छे से, या फिर यहाँ पे एक जो कोड दिया गया है, बार कोड दिया गया है, इसको भी आप स्कैन करके आप पूरा डिटेल में इसमें भर कर सकते हैं। Fee for registration. Candidate who are interested in appearing in open counseling and come uh, and have not paid the registration fee to M G C U B will pay registration fee on the date of the open counseling through the bank challan. Category wise registration fee is given below. यानी कि अगर आप पहले से भी आप एडमिशन फ़ी नहीं जमा किए हैं, यानी कि रजिस्ट्रेशन फ़ी, तो आप क्या कर सकते हैं, सेम डेट को काउंसलिंग वाले डेट पे भी आपको बैंक चलान के थ्रू आपको फ़ी जमा करना होगा। कैसे? तो जनरल, ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए five hundred and two hundred for the S T, S C and person with disable category. Eligibility criteria चलिए थोड़ा डिटेल में देखते हैं। Graduation in any discipline from any recognized Indian or foreign university, minimum fifty percent marks in graduation for the general category and forty five percent marks for the S T, S C and O B C non creamy layer and person with disability and economic weaker section category. यानी कि अगर आपने ग्रेजुएशन किया है किसी भी डिसिप्लिन से, एनी डिसिप्लिन से, तो आप एम एस डब्ल्यू करने के लिए यहाँ पे एलिजिबल है। शर्त बस छोटी सी है, छोटी सी शर्त है कि अगर आप जनरल कैटेगरी के हैं तो आपके पास कम से कम होना चाहिए फिफ्टी परसेंट मार्क्स और बाकी सारे कैटेगरी के लिए आपको यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स ही मांगा गया है।
Any candidate with C U CET two twenty twenty three score और without C U CET score are eligible. यानी कि आपको एक थोड़ा सा जान के ये थोड़ा सा थोड़ा सा एक अच्छा अपॉर्चुनिटी भी और हैरियत भी होगी कि यहाँ पे C U CET score card जिसके पास है और जिसके पास नहीं है, दोनों एलिजिबल है। सो, आगे बढ़ते हैं। प्रोग्राम का जो फी स्ट्रक्चर है या फिर कुछ भी आप देखना चाहते हैं जो एडमिशन से जुड़ा हो, तो यहाँ पे यहाँ पे एक लिंक दिया गया है, इस लिंक पे जाके आप एडमिशन से जुड़ा हुआ नोटिफिकेशन को डिटेल में जान सकते हैं। या फिर you have if you have any kind of query then you can just ask through the email address. The email address given is that head social work at the rate M G C U dot A C dot in. तो this is very golden opportunity. अगर आप एम एस डब्ल्यू करना चाहते हैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी से और स्पेशली आप बिहार के रहने वाले हैं या फिर किसी भी स्टेट के रहने वाले हैं, तो आप यहाँ पे इस सीट के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। लास्ट डेट एक सितंबर वन से first September twenty twenty three है। एंड the university का नाम है आपको department of social work, school of social science, Mahatma Gandhi central university. And ये एक open counselling cum admission notification है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है for taking admission in M S W courses. This is all about today. फिर मिलते हैं नए इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। अगला वीडियो मेरा होने वाला है पी एच डी के एडमिशन को लेके, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, तो इस चैनल पे बने रहिए। तब तक के लिए धन्यवाद।